आज की मूवी आपको नोस्टेल्जिक फिल कराएगी, बहुत सारी यादे ताजा करेगी, शायद फर्स लोग की याद दिलाए मैंने मूवी को देखा तो मेरा दीन बन गया था, इतनी है ब्यूटिफुल है आज कुछ नया, फर्स टाइम हम इस चानल पर एनिमी एक्स्प्लेंट करेंगे आज के हमारी मूवी का नाम, फ्लेवर्स ओफ यूथ, ये 2018 की एक बहुत ही ब्यूटिफुल सी एनिमी है इसमें तीन स्टोरीज है, जो हमें लाइफ के वारे में कुछ अलग-अलग चीज़े सिखा कर जाती है अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है, तो प्लीज इस वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रू कर दीचेगा Now hold on to your seats और इस सफर का मज़ा लीजे मूवी स्टार्ट होने के बाद हमारी फर्स स्टोरी आती है, जिसका नाम है शैंजान नूडल्स हमारा में क्यारेक्टर जिसका नाम है जेम्स एक बड़ी सीटी से, यानि बेजिंग से अपने अब घर जा रहा था एरपोर्ट पर उसे सब कुछ यादे याद आती है, वो हमसे कहता है किसी कोल्ड सूप की तरह, इस सीटी ने उसके सोल को बरबात कर दिया है आसपास के लोग भी उसी तरीके से अपनी जिन्दगी ची रहे है, उसे लगता है कि उसकी लाइफ में कुछ चीजे पीछे चुट चुकी है अब जब वो घर जा रहा है, तो शायद वो टेस्ट वापस आईगी, उसे सैंचान नूडल्स की याद आती है हमें फिर सैंचान नूडल्स दिखाई जाती है, जो उसके बचपन के लिए बहुत ही इंपोर्टन थी उसके मदर फादर उसके साथ नहीं थे, एक छोटे से गाव में वो अपनी दादी के साथ रहा करता था यहाँ सब लोग अपनी फार्मिंग में बहुत सारी मेहनत करते थे सुबह सुबह एक नूडल्स के प्लेस पर जाकर सबका ब्रेकफास्ट होता था इनी नूडल्स के साथ जेम्स की चाइड़ोड में मेरी जुड़ी हुई है बच्वन में वो अपने फ्रेंड्स के साथ मार्बल खेलता था शैंचान नूडल्स का पाव लेकर उसकी दादी उसके पास आदी थे साथ में एक साथ हर दिन ये इनी नूडल्स का breakfast करते थे जेम्स को इन नूडल्स की टेस्ट अभी भी याद है अईस की बनी हुई transparent नूडल्स उसमें बहुत सारे mushrooms थिक soup ये सब बहुत ही जादा tasty था सब flavors एक दूसरे में खुल मिल जाते थे वो कहता है इन नूडल्स के पीछे बहुत सारे मेनत लगती थी जिस छोटे से restaurant से आती थी वहाँ पर husband and wife ये दोनों ही काम करते थे बाकी लोग readyment नूडल्स यूज करते हैं पर हमेशा ये अपने हाद से बनाते थे सब ingredients को freshly काटते थे हर सुबा शॉप के बाहर हमेशा लाइन होती थे बाद में James को पता चला कि वो शेफ actual में एक बड़ा शेफ था वो फिर से अपने गावा कर लोगों को सर्फ कर रहा था जो भी उसका food है इसमें प्यार जलकता है उसकी ग्रैंडवाउं से कहा कर दे थे अगर तुम्हें अच्छा खाना पसंद है तुम्हें वैसा ही मिलेगा एक दिन अचानक से रेस्टान बन पड़ गया शायद किसी को जेलेसी होके या उस शेफ के सीटी के बॉस ने उसे वापस बुला लिया था इसके पीछे का रीजन किसी को भी पता नहीं था पर सब लोग उन नुडल्स को बहुत ही मिस करते थे जेम्स कहता है कि वो दोनों कहीं भी होंगे हवेशा लोगों को अच्छा सा सर्व करेंगे वो लोग लखी होंगे इसके बाद अगली मेमरी जो उसे आती है उसका बेटा भी उसी स्कूल में जाता था जहाँ पर जेम्स जाता है जेम्स से उसकी जान पहेजान थी यह सब बाते उसने उसे कही थी जेम्स को यहां के नुडल्स पसना आते थे पर यहां आने का रीजन उसका कुछ अलग था एक लड़की इस शौप से होकर आगे स्कूल में जाया करती थे यह जेम्स की सिनियर थी पर जब वो धूप में जाती थी तो उसके बाल लहरान गोल्डन दीखना यह सब जेम्स को बहुत ही लुबाता था उसने उससे कभी भी बात ने की पर हर रोज उसे देखने के लिए वो यहाँ आया करता था यह सीन देखने के बाद वो वाल लूड का गाना याद आता है वो जब यहाँ से गुजरती थी तो जेम्स को लगता था कि सब चीज़े हमेशा ऐसी चलेगी एक दिन वो फिर से अपने नूडल शॉप पर आया तो बदल चुका था नूडल के लेडी को उसके हस्बन ने समझाया और उन्होंने फीज शॉप डाल दी थी नूडल शॉप तो आ गया था पर जेम्स को लेडी खुश नहीं लगी एक दिन स्कूल में एक स्टूडन को बहुत मारा गया था उस नूडल लेडी का ही ये बेटा था उस लेडी के बहुत सारे होप्स थे उसका बेटा सही से सिखेगा और अची सी जॉब लेगा पर ऐसा अब कुछ भी नहीं हो सकता वो बहुत ही जादा दुखी थी इसके बाद और भी कुछ दिन चले गए और ये नूडल शॉप फिर से उपन हुआ नूडल लेडी का बेटा भी अब शॉप में काम कर रहा था ये as a family तिनों बहुत ही खुश थे जब जेंस बड़ा हो गया उस city में काम करता था हमेशा उसे बचपन में अपनी ग्रैंड मा की उस नूडल लेडी की सब की memories आती रहती थी गहता है कि मैं आज भी नूडल्स खाता हूँ पर अकेला ही जिस commercial नूडल शॉप में नूडल्स खाता है वहाँ के नूडल्स पर उतनी ज़्यादा टॉपिंग नहीं मिलती उसका टेस्ट तो ठिक टाक है पर बचपन जैसा मजा नहीं आता अब फिर से present में जैम्स फ्लाइट लेकर अपने घर पर आ गया यो कि इसकी दादी बीमार थी उसकी दादी कहती है कि शायद हम दोनों मिलकर फिर से कभी शैंचान नूडल्स खा ना सके ये सुनकर जैम्स के आखों में आसो आ गया अपने दादी की कुजर जाने के बाद कुछ दिन वो यही रुका एक दिन जैम्स वाक पर निकला उसकी पुराने स्कूल पुराना गाव सब कुछ देखा स्कूल के पास नूडल्स शॉप आज भी वैसे का वैसा ही था नूडल लेडी अपनी फैमिली के साथ सब लोगों को सर्व करती थी ये पूरी फैमिली खुश थी कुछ चीज़े कभी भी नहीं बदलती वो फिर से वावेट कर वो इस लड़की को याद करता है यहाँ उसने रियलाइस किया कि लाइफ में चीज़े कितने भी हाड क्यों न हो जाए पर फिर भी एक आशा की किरन तो आने ही वाली है अपनी लाइफ को लेकर वो बहुत ही दुखी था पर वो होफफूल है कि कभी ना कभी तो उसे खुशी मिलेगी है इस स्टोरी का यही मैसेश था पास में हमारी बहुत सारी यादे थी शायद आज कल जिन्दकी उतनी सही नहीं चल रही पर हमेशा में होफ है कि जिन्दगी अच्छी होगी और हो भी जाती है परसनली मैरे कुछ दिन बहुत ही खराब होते है पर future के लिए हमेशा मैं hopeful होता हूँ इसी hope की वज़े से मुझे बहुत ही अच्छी सी दुनिया नजर आती है अच्छे दिन मिल जाते हैं इस story का यही message था इसके बाद हम अगली story पर बढ़ेंगे इसका नाम है little fashion show हमारी main character का नाम है क्रिस्टी क्रिस्टी हम से कहती है मुझे बच्पन से अच्छे अच्छे कपड़े पहनना बहुत ही अच्छा लगता था उसकी sister का नाम है Lily और वो Lily से हमेशा कपड़े exchange कर लेती थी बाद में वो बहुत ही ज़ादा tall हो गए तो एक कर नहीं पाए क्रिस्टी को लगता था कि उसका tall होना ये कुछ सही चीज नहीं है पर उसी वज़े से उसे एक job opportunity मिली वो बहुत ही अच्छी model बन गए अलग-अलग कपड़े पहनना उसे अच्छा लगता था तो यही अपनी पूरी life तक वो करती रहेगी वो बहुत ही blessed महसुस करती थी और बाद में उसने realize किया कि हर model का एक दीन होते है उनी दीनों में वो trending में होती है बाद में उसे कोई भी job नहीं मिलता ये feeling उसके लिए बहुत ही heart थी एक show के बाद एक जगा पर वो खड़ी थी तो उसका editor उसके पास आया वो कहता है आगे देखो और मुझे बताओ कि तुम्हें क्या लगता है जो भी चीज़े उसे दिख रही थी ये उसने बता दिये editor कहता है कि आज तुम जिस जगा पर हो वो आप बहुत सारी लड़किया पोशना चाती है क्रिस्टी कहती है मैं इन सब बातों के mood में नहीं हूँ और वहाँ से चली जाती है क्रिस्टी को पता नहीं था कि उसका नया editor है इस पर क्रिस्टी का manager उसे बहुत डाटता है आज उसका बड़े था तो उसकी sister Lily ने उसके लिए बहुत सारा खाना बनाया था इसमें handmade cake भी था उसे text करकर जल्दी खराने के लिए कहती है पर क्रिस्टी आज आ नहीं बाएगी क्योंकि उसके office में उसके लिए एक बहुत बड़ी party रखी हुई है क्रिस्टी के पास उसका कलिक आया जिसे वो पसंद करती थी क्रिस्टी को कुछ भी याद नहीं आ रहा था सिंडी को बुला लिया गया तो वहाँ से चली गए क्रिस्टी के कलिक को सिंडी बहुत ही पसंद आयी थी वो कहता है कि वो बहुत ही fresh थी model बनने के लिए जो भी चाहिए इस सब चीज़े उसमें थी इस बात से क्रिस्टी frustrated हो गए और उसने बहुत ही ज़ादा drink कर लिया वैसे उसका manager उसे घर लेकर आता है लिली ने इतना सारा खाना बनाया था तो manager को बुरा लगता है कि सिंडी कुछ भी खाने के हलत में नहीं है लिली कहती है कि मैं मेरी sister के लिए बहुत ही grateful हो अगर वो नहीं होती तो आज में मैं यहाँ वहाँ रहा करती एक्चुल में इनके parents की death हो चुकी थी यह दोनों अलग-अलग रिलेटूस के पास रहते थे क्रिस्टी जब model बनके तो अपनी sister लिली का खैल रखती है अगले दिन क्रिस्टी का शूट था पर हैंग और थी तो इस वज़े से उट नहीं पाए इस शोव में क्रिस्टी की जगा जो new model थी इसका नाम था सिंडी उसे उन्होंने ले लिया यह चूज करने वाला भी क्रिस्टी का कलीग ही था इस बात से क्रिस्टी बहुत ही ज़्यादा डिस्टब हो चुकी थी अब थोड़े दिनों बाद फैशन शो आने वाला है इसके लिए बहुत ही ज़्यादा मेहनत लेगी उसकी sister लिली को कपड़े डिजाइन करना बहुत ही अच्छा लगता है वो क्रिस्टी के लिए केर करती है तो कहती है कि तुम्हें इतनी ज़्यादा मेहनत नहीं लेनी चाहिए अपने आपका भी तुम खैल रखा करो आजकल तुम ज़्यादा कुछ खाती भी नहीं क्रिस्टी गुसा आओकर कहती है कि तुम अपना अपना खयाल रखो मैं खुद का देख लूँगी अपनी ब्यूटी को मेंडेन करने के लिए क्रिस्टी बहुत ही जादा मेहनत ले दी थी हमेशा जिम में जा दी थी उसने खाना बिना बहुत ही मिनिमम कर दिया था अब फैशन शो का डे आया इसमें क्रिस्टी और सिंडी एक दूसरी की कॉमपिटिटर थी क्रिस्टी ने खुद को बहुत स्टेस्ट आउट कर दिया था वो अचानक से उसका सर दुखने लग गया वो ऐसे ही रैम पर गई तो चक्कर आने की वज़े से नीचे गिर जाती है अब उसे लगता है कि उसका करियर खतम हो चुका है वो जब हॉस्पिटल में एडमेट थी तो उसके सबने में उसकी मदर आई वो इन दोनों सिस्टर्स के लिए कपड़े डिजाइन कर रही थी यही चीज अब लिली भी करती है लिली चाहती है कि उसकी डिजाइन की होए कपड़े अगर किसी को खुश करे तो वो भी खुश रहेगी क्रिस्टी को अब लग रहा था कि उसका करियर ओवर है और कुछ अलग करना चाहती थी वो लिली से गहती है कि मैं भी तुमारी तरह कपरे डिजाइंग करूंगे इस पर लिली बहुत ही ज़ादा गुसा हो गए क्रिस्टी का हमेशा से एक ही गोल था कि वो मॉडल बने और अपनी सिस्टर का खैल रखे लिली अपने सिस्टर को अपने गोल से डिवेट होता हुआ देखकर बहुत ही ज़ादा गुसा हो गए थी क्रिस्टी ने गुसे में लिली से कहा था कि तुमें जो लाइफ मिली है यह सब मेरी वज़े से मिली है लिली को इस पर गुसा आ गया और वो अप स्कूल जाकर रह रही थी इसके बाद क्रिस्टी अपने मैनेजर से मिलनी के लिए आई वो कहती है कि अब में जॉब छोड़ देने वाली हूँ वो अपनी सिस्टर को सपोर्ट करना चाहती है इसलिए पैसे कमाएगी उसका मैनेजर कहता है कि तुम दोनों चीज़े चाहती थी मॉडल बनना और अपनी सिस्टर को सपोर्ट करना तुमारा तो कोई हस्बंड भी नहीं है तो तुमारा खैल रखेगा तुमारा फ्यूचर यह बहुत ज़्यादा अंसर्टन है क्रिस्टी अपने मैनेजर पर भी गुसा हो गई कहती है कि मेरी वज़े से तुमने बहुत सारा पैसा कमाए है और मुझसे इस तरह से बात कर रहे हो मैनेजर कहता है इसी गुसे की वज़े से सब प्रॉलम हुआ है अपनी सिस्टर को भी ऐसा ही कुछ तुमने बोल डाला होगा यह जो तुमारा गुस्सा है यह तुम अपनी मॉडलिंग में दिखाओ अगर मेनत करोगी तो फिर से टॉप मॉडल बन सकती हो क्रिस्टी भी अब इस चीज के लिए मान जाती है उसके मैनेजर ने एक शो के लिए उसे आने के लिए कहा अगले दिन क्रिस्टी के लिए लिली ने कुछ नोट छोड़ी थी इसमें उसने वेस्ट आप लग किया था क्रिस्टी फिर फैशन शो की जगा पर पोच्छ दिया क्रिस्टी की मैनेजर और लिली ने मिलकर लिली के सब सरकल को यहां बुलाया हुआ है जो ब्यूटिफल से क्लॉज लिली डिसाइन करती है यही पहन कर अब क्रिस्टी को फैशन शो करना है क्रिस्टी का यह शो बहुत ही सक्सेस्फुल हुआ अब उसे किसी के पास भी काम मागने के लिए जाना नहीं पड़ेगा इन दोनों सिस्टर ने मिलकर एक लोधिन लाइन ही डिवलोप की है एक बड़ा विजनेस खड़ा कर दिया है यह दोनों सक्सेस्फुल होगे यह स्टोरी भी हमें बता कर जाती है यह कवे भी हमें हमारे ड्रीम से भागना नहीं चाहिए उन्हें एक करेज के साथ परस्यू करना चाहिए अब मुवी की अगली स्टोरी यह हमारी लव स्टोरी है इसका नाम में शंगाय लव मुवी स्टार्ट होती है और हम देख सकते है कि हमारे में केरिटर इसका नामे रॉन एक नए घर में शिफ्ट हुआ है शिफ्टि में उसका फ्रेंट पॉल उसे हेल्प कर रहा था उसे पच्टा आता है कि बहुत ही इंपल्सिव डिसीजन था उसने अपने पैरेंट्स को बोल दिया था कि वो घर से चला जाएगा अपनी बात से वो मुकर नहीं सकता था तो इसी वज़े से अब वो शिफ्ट कर रहा है एक्च्टल में काम पर उसे बहुत ही जादा लोड था जो डिजाइन उसे बनाने के लिए कही गई थी उसके बहुत डाट पड़ी जब वो घर पर आया तो उसकी मदर उसे इरिटेट कर रही थी इसी वज़े से गुसे गुसे में हो घर से निकल गया उसकी नई बिल्डिंग से उसके ग्रैंड मा का घर दिखता है उसका फ्रेंड बोचता है क्या अभी भी तुमारी ग्रैंड पा वही रहती है यह जगा देखकर उन्हें अपनी बच्पन की याद आती है शिफ्टिंग के सब सामन अनपैक करते हुए रॉन को एक कैसेड मिली उसे याद आया कि एक कैसेड तो सिया के पास थे जो उसकी बेस्ट्रेंड हुआ करती थी पॉल कहता है कि एक दिन मिली तुमारे घर आया था तुम बहुत ही बीजी थे तो तुमारी मदर को मैंने देई दी थी इसके बारे में रॉन को कुछ भी पता नहीं था इस कैसेड का मैसेज उसके लिए बहुत ही ज़ादा इंपोर्टन है पर आज काल का जामाना ये डिजीटल का है उसमें कैसेड प्लेयर उसे कही भी मिलने नहीं वाला इसी कैसेड प्लेयर को ढुणने के लिए वो हर जगा पर भागने लगता है इसके बाद हमें उसका पास्ट पता चलता है रॉन, सिया और पॉल बेस फ्रेंड्स थे बचपन में हमेशा एक साथ ही रहते थे सिया दिल की बहुत ही अच्छी थे रॉन के ग्रैंडपा के लिए उसने चश्मा बनवाया था ग्रैंड मदर को गार्णिंग में हेल्प करती थे रॉन, सिया और पॉल ये तीनों फ्रेंड्स मिलकर हमेशा गाने सुना करते थे एक दिन ये ऐसे गाना सुन रहे थे तो पॉल सिया से विस्किट मांगता है पर विस्किट सिया रॉन को देती है इस पर पॉल ने कहा कि मुझे हमेशा से मालूम था कि तुम रॉन को पसंद करते हो इस पर रॉन इंबैरस हो गया पर पॉल चिला चिला कर सारे घर में बता देता है रॉन के ग्रैंटपा भी उसका बहुत मज़ा खुडाते है सिया जब घर जा रही थी तो अचानक से उसका पेर लचक गया रॉन फिर उसे अपने कंदे पर उठा कर घर लेकर जाता है वो कहती है कि शायद मैं कल स्कूल नहीं आऊंगे उसने उसे एक कैसेट दी कहा कल जो भी होगा इस कैसेट में रिकॉर्ड कर लेना रिकॉर्ड करते हो कुछ फणी चीज़े बोलना यानि मैं बार-बार सुन पाओ अगले दिन बेचारा रॉन ये रिकॉर्ड करते करते पकड़ा गया एक कैसेट उसने सिया को दिये अगले दिन सिया फेसे उसे वापस करते है कहती है मैंने तुम्हारे लिए एक मैसेज रिकॉर्ड किया है जो घर जाकर तुम सुनना इसके बाद इन दोनों की इसी तरीके से बात्ची शुरू हो गई दोनों हमेशा कैसेट में मैसेज रिकॉर्ड करकर सुना करते थे सिया ने रॉन से पूछा कि आगे चल कर तुम्हें क्या कर रहा है रॉन कहता है कि मुझे एक बिल्डिंग बनानी है जहाँ पर तुम्हें और पॉल हम सब रह पाए हम तिनों हमेशा सॉंग सुनेंगे इसी तरीके से अलग-अलग चीज़ों के बारे में बात करते है एक दिन सिया रॉन और पॉल को बताती है कि उसे एक अलग स्कूल में जाना है इसके लिए उसे एक इंटरांसिज़ाम देनी पड़ेगी जो बहुत ही ज़्यादा हार्ड है रॉन कहता है कि उस स्कूल तो बहुत ही दूर है सिया ने कहा कि हमारी फैमिली को मूव करना पड़ेगा सिया ये नहीं चाहती थी उसके फादर ने उसे फोर्स किया तो इसी वज़े से ये जब उसे करना पड़ रहा था रॉन बहुत ही ज़्यादा सैड था जब अपनी फैमिली के साथ वो डिनर कर रहा था तो उसके फादर पूछते है ऐसा क्या हुआ वो सब कुछ पता देता है फादर कहते है तुम्हें भी उसकी तरह पड़ाई करनी चाहिए रॉन एगरी करता है कहता है मैं भी अब उसी स्कूल में जाऊंगा फादर कहते है कि तुम्हारे लिए पॉसिबल है तुम अगर सही से मेहनत करोगे तो 100% अच्यू कर सकते हो अगर तुम्हें एडमिशन मिल गए तो हम भी स्कूल के पास रहने के लिए चले जाएंगे अब रॉन ने डिसाइड कर ही लिया था तो अब क्या था उसने बहुत ही जादा मेहनत ली किसी भी चीज़ को इंपोर्डनस नहीं दिया मदर ने बाद रॉन को बताए थी पर तो वो स्टेडी कर रहा था तो उसका कॉंसेंट्रेशन उसमें ही था वो इस कैसेट के बारे में कम्प्रीटली भूल चुका था इसके बाद इंडरांस एजाम हुए जब रिजल्ड आया तो रॉन को एडमिशन मिल चुका था वो बहुत खुश था भागते भागते डारेक्ली सिया के घर पर ही पहुचा सिया घर पर नहीं थी तो उसकी नेवर ने कहा कि उसका एडमिशन नहीं हुआ इसी वज़े से उसके फादर बहुती ज़्यादा गुसा थे उन्होंने उसे बहुत मारा तो अब वो हस्पिटल में है रॉन को बहुत बुरा लगता है इस सिया का एडमिशन नहीं हुआ उसने जो भी चीज़े की यह सिफ सिया के लिए कि एक दिन रॉन, सिया और पॉल उसके ग्रैंड मा के यहां मिले थे पहले बहुत बात ही करते थे पर अब टाइम गुजर चुका तो एक दूसरी के बसनल लाइफ के बारे में उन्हें पता नहीं है तो इस बार कुछ भी बात नहीं कर पाते इस मूवी ने इस बात को बहुत ही अच्छे से पॉइंट आउट किया है मैं खुद मेरे फ्रेंड को चार साल बात मिलने के लिए गया था तो हम दोनों में एक awkwardness थे उस दिन मुझे बहुत ही बुरा लगा था पर बात में मैं उससे फिर से मिला तब हम दोनों बहुत ही फ्री थे तीन बर हमने सिर्फ बात ही की थे सब कुछ ठीक भी हो जाता है फिर से मूवी की तरफ बढ़ते हैं इस डिनर के बात सिया रॉन के पास आकवर बेटी है उसने नोटिस किया कि रॉन के पास CD प्लेयर है सिया उससे कहती है कि मैंने तुम्हें जो कैसेट दी थे इससे तुम इग्नॉर कर देना इसके बारे में जादा कुछ सोचो मत रॉन के हेड़फोन थे तो ये बात वो सुन नहीं पाया अब फिर से हमें प्रेजेंट दिखा जाता है और अभी-अभी रॉन को इस कैसेट के अबारे में पता चला है जावार ढून कर अपने कैसेट प्लेयर को ढून डिलेता है इसमें सिया का मैसेश था जिसमें उसने कहा था कि उसके फ्रेंड्शिप को बहुत ही वैल्यू करती है वो लाइफ में आगे तो बढ़ना चाती है पर अपने फ्रेंड्श के साथ वो नए स्कूल में नहीं जाना चाती रॉन के साथ ही रहना चाती है तो एंटरांस एक्जाम में खुद से वो फेल हो जाएगी रॉन को यह सुनकर बहुत पच्छता होता है वो अपने जॉब से सैटिस्फाइड नहीं था वो फिर से ना बच्छता है तो इसलिए उसने जॉब छोड़ दिया अपने ग्रैंड मा के यहाँ एक बड़ा सा मॉटिल उसने डाला उसने हमेशा से कहा था कि एतिनों फ्रेंड एक ही बिल्डिंग में रहेंगे तो अब उसने बड़ा सा मॉटिली क्रियेट किया है जिससे बिजनेस भी होगा और वो फ्रे में रह सकता है वो यहाँ अपने फ्रेंड पॉल के साथ रहता था सिया अपने एजुकेशन के लिए अमेरिका गई थी अब इतने साल बात जब वो वापस आये तो डायरेक्ली रॉन के पास ही आती है यह दोनों इक दूसरे से मिल चुके है और इनकी लव स्टोरी कम्प्लेट हो गई है इस एक ब्यूटिफुल से मुमेंट पर यह मुवी एंड होती है यह मुवी मुझे तो बहुत अच्छी लगी अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मुवीज लेकर आत रहता हो तो प्लीज इस चैनल को सबस्क्राइब कर दीजे और बेल नाटिवेशन आइकों दावने मत भूलिएगा फिर से मिलेंगे और एक नए मुवी के साथ तब तक लिए थैंक यू और आप अपने आपका खैल रखिया